एक बार Buddha एक छोटे से गांव गए। जब गांव के लोगों को ये बात पता चली तो गांव के लोग एक एक करके Buddha के पास अपनी प्रॉब्लम्स लेकर जाने लगे। एक दिन कुछ लोग एक blind man को Buddha के पास लेकर गए। लोगों ने बोला कि ये हमारा दोस्त है, ये देख नहीं सकता। हमने इसे कई बार समझाने की कोशिश की कि लाइट एग्जिस्ट करती है, पर ये हमारी बात सुनने को तैयार ही नहीं है। ये बोलता है कि अगर लाइट एग्जिस्ट करती है तो लाइट को टच कराओ, मुझे फील करना है कि लाइट का टच कैसे होता है। अब आप ही बताओ कि लाइट को कोई टच कैसे कर सकता है। blind man ने लोगों की बात को काटते हुए बोला कि अच्छा ठीक है, अगर लाइट को टच नहीं कर सकते तो मेरे पास कान है, मुझे लाइट की आवाज़ सुनाओ, और अगर आवाज़ भी नहीं सुना सकते तो मुझे सुंघाओ कि लाइट का स्मेल कैसे होता है, और अगर स्मेल भी नहीं करा सकते तो मुझे लाइट का स्वाद ही चखा दो कि लाइट का टेस्ट कैसे होता है, तब मैं ये बात मान लूँगा कि लाइट एग्जिस्ट करती है। उसके फ्रेंड्स ने blind man को बोला कि ऐसा कोई तरीका ही नहीं है जिससे हम तुम्हें लाइट की एग्जिस्टेंस को प्रूव कर सकें। लाइट एक ऐसी चीज़ होती है जिसको सिर्फ आंखों से देखा जा सकता है। अब blind man को ये लगता था क्योंकि वो ब्लाइंड है, देख नहीं सकता, तो गांव वालों ने लाइट की कोई स्टोरी बना दी है just to prove him blind. अब blind man का कहना भी सही ही था कि ऐसी कौन सी चीज़ है भाई जिसको मैं सूंघ नहीं सकता या फिर स्मेल नहीं कर सकता या फिर उसका टेस्ट नहीं कर सकता। Buddha ने बोला कि मैं एक blind man को ये नहीं कन्विंस कर सकता कि लाइट एग्जिस्ट करती है। अगर तुम्हें इसे ले ही जाना है तो एक डॉक्टर के पास लेकर जाओ जो इसकी आंखों का इलाज करेगा। अगर इसकी आंखों की रोशनी वापस आ गई तो ये खुद ही देख सकेगा कि लाइट एग्जिस्ट करती है। अब उसके फ्रेंड्स उसे एक डॉक्टर के पास लेकर गए। कुछ ही महीनों के इलाज से बाय गॉड्स ग्रेस उसकी आंखों की रोशनी वापस आ गई। अब वो देख सकता था कि लाइट एक्चुअली में एग्जिस्ट करती है। जब तक उसकी आंखों की रोशनी वापस आई तब तक Buddha गांव से जा चुके थे। अब वो Buddha को खोजने चला गया। जब Buddha उससे मिले तो उसने Buddha को बोला कि मैं गलत था, लाइट तो एक्चुअली में एग्जिस्ट करती है। Buddha ने मुस्कुराते हुए बोला कि हाँ, तुम गलत थे, लाइट एग्जिस्ट करती है, पर तुम्हें पता है तुम्हारी आंखें क्यों ठीक हुई? तुम्हारी आंखें सिर्फ इसलिए ठीक हुई क्योंकि तुमने लोगों की बातों पर विश्वास नहीं किया। अगर तुम लोगों की बातों पर विश्वास कर लेते कि हाँ होता होगा, लाइट एग्जिस्ट करती होगी, मैं तो देख नहीं सकता, मुझे क्या पता, तो तुम्हारी आंखें कभी ठीक ही नहीं होती। तुम्हें ये पता भी नहीं चलता कि इलाज करवाने से तुम्हारी आंखें ठीक भी हो सकती हैं। इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि जब हम खुद चीज़ों को एक्सपीरियंस करेंगे तभी हमें उनकी एग्जिस्टेंस का पता चलेगा। चाहे सक्सेस हो या फेलियर, आप खुद ही बताओ, एक फेल इंसान को जिसने कभी सक्सेस को देखा ही ना हो, उसको क्या पता कि सक्सेस की एग्जिस्टेंस कैसी होती है। उसको ये पता हो सकता है कि सक्सेसफुल होना कितना अच्छा होता है, पर सक्सेस क्या होती है वो एक सक्सेसफुल इंसान को ही पता होता है। और अगर हम देखें कि कोई गरीब है तो हमें उससे सिंपैथी तो हो सकती है, पर गरीबी क्या होती है वो उस गरीब को ही पता होता है। तो आप लोगों की बातों पर ना आओ, बस अपने लाइफ में एक्सपीरियंस करो, जो आप खुद सोच रहे हो वो करो और खुश रहो। अरे रुको रुको रुको, इतनी जल्दी क्या है जाने की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर ये वीडियो कुछ ज़्यादा ही पसंद आया हो तो शेयर भी कर दो। और वो जो सब्सक्राइब की रेड कलर की बटन होती है ना, वो आपकी फिंगर्स का बेसब्री से इंतज़ार कर रही है, तो सब्सक्राइब करो यार, देख क्या रहे हो।